विस्फोटक न्यूज के प्रायर जग है रेट प्रो रियल स्टेट डेवलपर्स भारत मता की इनकलाब वन्दे पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया पंजाब वाले हो तुस्सी कमाल कर दिता वी ओल लोव यू पंजाब आज जो पंजाब के नतीजे आएं ये एक बहुत बड़ा इनकलाब है पंजाब के नतीजे बहुत बड़ा इनकलाब है बड़ी बड़ी कुर्सियां हिल गई है अज पंजाब के अंदर सुखभीर सिंग बादल हार गए कैप्टन साब हार गए चन्नी साब हार गए प्रकाश सिंग बादल साब हार गए नवजोट सिंग सिद्दू हार गए विक्रम सिंग मजीथिया हार गए पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया दोस्तो बहुत बड़ा इनकलाब है यह बहुत बड़ा इनकलाब है भगत सिंग ने एक बारी कहा था भगत सिंग ने कहा था आजादी मिलने के बाद अगर हमने सिस्टम नहीं बदला केवल अंग्रेजों को देश से भगा दिया और सिस्टम नहीं बदला तो कुछ नहीं होने वाला दोस्तों दुख की बात है कि पिछले 75 साल से इन पार्टियों और इन नेताओं ने वो अंग्रेजों वाला सिस्टम रखा हुआ था लूट रहे थे देश को कोई स्कूल नहीं बनाए, कोई हस्पताल नहीं बनाए लोगों को जान बूज के गरीब रखा गया पूरा का पूरा वो ही अंग्रेज़ों वाला सिस्टम चल रहा था आम आदमी पार्टियों यह सिस्टम बदलाए पिछले 7 साल के अंदर हमने ये सिस्टम बदला है हमने इमानदार राज़ीती की शुरुआत की है हमने लोगों के काम की शुरुआत की है अब बच्चों के स्कूल बनने लगे है गरीबों के बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलने लगी है बाबा साब अमबेड कर और भगत सिंग जी का सपना पूरा होने लगा है लेकिन दोस्तों यह इतना असान नहीं है यह लोग सारे मिलके बहुत बड़ी बड़ी ताकते हैं हम लोग तो बहुत छोटे हैं इनके सामने बहुत बड़ी बड़ी ताकते हैं आज देश को आगे बढ़ने से रोकना चाहती हैं, आपने देखा होगा पंजाब में कितने बड़े-बड़े शड़यंत्र किये गए, कितना रोज सुनते थे, ये पार्टी वाले अपना वोट इसको यहां से ट्रांसफर कर देंगे, इसको यहां से ट्रांसफर, सारे ही कठे ह हो गई आमादमी पार्टी के खिलाफ सभी कठ्थे हो गए और इनसे बात कर कहते थे एक ही मकसद है सबका आमादमी पार्टी नहीं आने चाहिए कोई पार्टी आ जाए सबका एक ही मकसद था आमादमी पार्टी नहीं आने चाहिए कोई भी पार्टी आ जाए बड़े बड़े शड़्यंत रखी है इन लोगों ने अंतु में ये सारे ही कठे हो के बोले केज्रिवाल आतंकवा दिये दोस्तो आज इन नतीजों के जरिये जनता ने बोल दिया देश की जनता ने बोल दिया केज्रिवाल आतंकवादी नहीं है केजरिवाल देश का सच्चा सपूत है केजरिवाल सच्चा देश भक्त है जनता ने अपना नतीजा सुना दिया जनता कह रही है केजरिवाल आतंकवादी नहीं है आतंकवादी तुम लोग हो जो देश को लूट रहे हो सारे मिलके दोस्तों आज हम सब लोगों को संकल्प लेना एक नया भारत बनाएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां एक इनसान दूसरे इनसान से प्यार करेगा मुहबबत करेगा कोई नफरत की कोई जगे नहीं होगी उस भारत के अंदर एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई भूखा नहीं सोएगा एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां हमारी मा बहने सुरक्षित होंगी एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पर अमीरों और गरीबों के बच्चे को एक जैसी अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलेगी एक ऐसा भारत बनाएंगे मुझे बड़ा दुख होता है आज आजादी के 75 साल के बाद हमारे बच्चों को मेडिकल के शिक्षा लेने के लिए युक्रेन जैसे छोटे से देश में जाना पड़ता है हम एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां पर खूब सारे मेडिकल कॉलेज खोलेंगे खूब सारे इंजीनिरिंग कॉलेज खोलेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे जहां से भारत के बच्चों को युक्रेन नी जैना पड़ेगा पूरी दुनिया के बच्चे भारत में शिक्षा लेने के लिए आया करेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे आज बहुत सारे लोग मेरे को टीवी में देख रहे होंगे जो जो लोग मेरे को टीवी में देख रहे हैं जितनी महिलाएं देख रहे हैं मेरी माँ बहने देख रहे हैं जितने युवा देख रहे हैं, जितने किसान देख रहे हैं, जितने मजदूर देख रहे हैं, जितने इंडस्ट्रिलिस्ट देख रहे हैं, जितने व्यपारी देख रहे हैं, जितने लोग आज टीवी पे मुझे देख रहे हैं, उन सब को मैं कहना चाहता हूँ, आप सब आते हो, आज समय आ गया है, पहले दिल्ली में इंकलाब हुआ, अब पंजाब में इंकलाब हुआ, अब ये इंकलाब पूरे देश के अंदर फैलेगा, जो जो लोग आजी टीवी देख रहे हैं, सब लोगों को मैं कहना चाहता हूँ, सारी महिलाएं आम आदमी पार्टी करें, तो दोस्तों, आम आदमी बड़ी ताकत है, मैं बार बार कहता हूँ, इस आम आदमी को चुनोती मत दो, ये जिस दिन खड़ा हो गया, बड़े-बड़े इंकलाब आ जाएंगे, बड़ी-बड़ी कुरसी आई जाएंगे, तो आज मैं सब लोगों को देश के लोगों को आवान करता हूँ, अपनी ताकत को पहचानो, खड़े हो जाओ, अब इंकलाब लाना है देश के अंदर, समय आगया है भारत का, 75 साल हम लोगों ने खराब कर दिये, अब और टाइम खराब नहीं करना, सब लोगों को, सब लोग आम आदमी पार्टी जोइन करो, आम आद करे भाई, भगवन सिंह मान जी को पंजाब का सीम बनने के लिए बहुत बहुत बदाई देना चाहता हूँ, इतना बड़ा बहुमत, इतना बड़ा बहुमत, ये डर भी लगता है, लोगों ने बड़ी उम्मीदे जताई है, लोगों ने बड़ा विश्वास किया है, इस व खमंड नहीं करना, हमें एहंकार नहीं करना, हमें बत्तमीजी नहीं करनी, ये लोग हमें गालियां देंगे, इन्होंने चुनाम में मेर को कितनी गालियां दी, केजरीवाल के कपड़े खराब हैं, केजरीवाल काला है, केजरीवाल अंग्रेज है, केजरीवाल पता नहीं क् तंकवा दिये हमें इन गाली का जवाब गाली से नहीं देना हमें इस देश की राजनीती बदलनी है हमें प्यार और महबत की राजनीती लेके आनी है हमें सेवा की राजनीती करनी है कहीं कोई बिमार दिखे कहीं कोई मुसीबत में दिखे उसकी मदद करो हमें सेवा की राजन उनका अशिर्वाद लिया और मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाला समय भारत का समय है और भारत दुनिया का नंबर वन देश बनने से अब कोई नहीं रोक सकता दोस्तों